हेलो नमस्कार दोस्तों एवं साथियों, आप सभी को हमारे पीटीएफ परिवार में स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। तो हम लोग करने वाले हैं करेंट अफेयर्स, ठीक है, और वो भी करेंट अफेयर्स है हमारे बिहार का। तो बिहार का जो करेंट अफेयर्स है जो बहुत महत्वपूर्ण है, अगर बात करें हम लोग तो जनवरी 2023 से लेकर के अगस्त 2023 तक, यानी कि जितने भी आपके पास बनने वाले हैं करेंट अफेयर्स बिहार का, वो हम सीरीज बाई सीरीज आपको कराएंगे, ठीक है। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं करेंट अफेयर्स का। और स्पेशल जो बिहार स्पेशल जो है, बिहार स्पेशल जो करंट है, हम लोग उसी की बात करेंगे। तो आइए हम लोग पहला सवाल पे देखते हैं। पहला सवाल क्या कह रहा है, देखिए इंपॉर्टेंट है सारा का सारा। कहता है कि बिहार के किस जिला के नबीनगर में 559 मेगावाट की बिजली उत्पादन की यूनिट तैयार की गई है। पूछा जाएगा कि कहाँ पे किया गया है, तो देखिएगा बिहार के किस जिला के नबीनगर में, कौन सा, तो नबीनगर में देखेंगे यहाँ पे देखिए कहता है कि नबीनगर में 559 मेगावाट की बिजली उत्पादन की यूनिट तैयार की गई है। तो ये कहाँ पे है, तो ये देखिए औरंगाबाद हो जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी आंसर हो जाएगा, ये हो जाता है औरंगाबाद, ठीक है। अगला सवाल हम लोग देखेंगे यहाँ पे, देखिए अगला सवाल कहता है, अगला सवाल देखिए कह रहा है कि बिहार के कितने जिलों में, कहता है कि बिहार के कितने जिलों में पर्यटन केंद्र खोलने की घोषणा की गई है। कितने जिलों में पर्यटन केंद्र खोलने की घोषणा की गई है, तो कितने जिलों में, तो बिहार के 38 जिलों में घोषणा की, मतलब इसे खोलने की घोषणा किया गया है, ठीक है। अगला सवाल हम लोग देखेंगे, तीसरा नंबर सवाल देखिए, तीसरा कहता है यहाँ पे, तीसरा देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कहता है कि हाल ही में प्रसिद्ध पुस्तक कौन सा, ऑपरेशन खुकरी, कौन सा, तो ऑपरेशन खुकरी का हिंदी संस्करण का विमोचन किसके द्वारा किया गया है, ठीक है। पूछता है कि हाल ही में प्रसिद्ध पुस्तक कौन सा पुस्तक है, तो ऑपरेशन खुकरी का हिंदी संस्करण का विमोचन किसके द्वारा किया गया, तो ये देखिए तारकिशोर प्रसाद हो जाएंगे। इसका आंसर सी हो जाएगा, कौन सा, तारकिशोर प्रसाद, ठीक है। अगला हम लोग देखते हैं चौथा नंबर सवाल देखिए कह रहा है यहाँ पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ये भी आपके लिए, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, इसको याद रखेंगे। कहता है कि रेल बजट में इस बार पटना को कितने वंदे भारत ट्रेन की सौगात मिली है, ठीक है। इस बार का रेल बजट में देखिएगा कहता है कि इस बार को पटना को कितने, कौन सा, तो वंदे भारत जो ट्रेन है वो कितना दिया जाएगा, तो दो दिया जाएगा, ठीक है, दो, ठीक है, दो हो जाता है। चलिए अगला आंसर हम लोग देखते हैं, पांचवा प्रश्न देखते हैं। देखिए पांचवा प्रश्न है यहाँ पे, पांचवा प्रश्न है, कह रहा है कि किस जिले के राकेश रंजन को राष्ट्रपति पदक के लिए चुना गया, ठीक है, राष्ट्रपति पदक के लिए चुना गया, जिनका नाम है राकेश रंजन, उनका घर कहाँ पे है, ठीक है, तो ये पूर्णिया के रहने वाले हैं, कहाँ के, तो पूर्णिया के रहने वाले हैं, ठीक है। अगला सवाल हम लोग देखते हैं, अगला सवाल देखिएगा, 6 नंबर सवाल हो जाता है आपका। यहाँ पे कह रहा है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने किस जिला के वाटर टेस्टिंग लैब को राष्ट्रीय स्तर की मान्यता प्रदान की है।
एक बार और देखिए, ये बहुत VVI हो जाता है आपके लिए, बहुत ही VVI बन जाता है। कहता है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने किस जिला के वाटर टेस्टिंग लैब को राष्ट्रीय स्तर की मान्यता प्रदान किया गया? तो ये वाटर टेस्टिंग जो लैब है ये भागलपुर का है। कहाँ का? तो भागलपुर हो जाता है आंसर इसका, ठीक है। अगला सवाल हम लोग देखते हैं। अगला सवाल देखिए, कहता है यहाँ पे, यहाँ कह रहा है कि बिहार के किस कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा रंगीन फूलगोभी की प्रजाति की शुरुआत की गई है? बिहार में कौन सा कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा रंगीन फूलगोभी की प्रजाति जो है उसकी शुरुआत किया गया? तो ये देखिए, ये हो जाता है, ये आंसर हो जाएगा राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय। राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पे है? तो समस्तीपुर हो जाता है, ठीक है, राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय। अगला सवाल हम देखते हैं, 8 देख लीजिए। देखिए यहाँ पे कहता है कि बिहार के किस जिला में, ठीक है, कहता है कि बिहार के किस जिला में कौन सा, तो केंद्र सरकार की सहायता से अक्षय ऊर्जा भवन, कौन सा अक्षय ऊर्जा भवन का निर्माण किया जा रहा है, जहां एनर्जी कंजर्वेशन कोड के बारे में जानकारी मिलेगी। कहां पे? तो देखिए ये पटना हो जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये पटना आंसर हो जाता है, ठीक है। <clears throat> अगला सवाल हम देखते हैं, 9 नंबर सवाल देखिए, यहाँ पे कहता है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए, बहुत ही ये जो प्रश्न है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है। कहता है यहाँ पे कि बिहार के किस जिला में कंबोडिया के अंकोर वाट मंदिर से लगभग 200 फीट ऊंचा विराट रामायण मंदिर का निर्माण किया जा रहा है। कहता है कि बिहार के किस जिला में कंबोडिया के अंकोर वाट मंदिर से लगभग 200 फीट ऊंचा विराट मंदिर का निर्माण किया गया। और ये जो विराट रामायण जो विराट मंदिर है वो कहाँ पे बनेगा? तो पूर्वी चंपारण में। कहाँ पे? तो पूर्वी चंपारण में हो जाता है, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, यहाँ पे कह रहा है, ये देखिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। कहता है कि विधानसभा शताब्दी स्मृति स्तंभ का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? इसको याद कर लीजिएगा, बहुत VVI है। कहता है कि विधानसभा शताब्दी स्मृति स्तंभ का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो कौन हो जाते हैं? ये प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया, नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है। ये पूछने की संभावना बन जाएगी, ठीक है। अगला सवाल हम देखते हैं, 11 नंबर सवाल देखिए। 11 नंबर सवाल देखिए, कह रहा है यहाँ पे 11 नंबर सवाल कहता है कि हाल ही में नीति आयोग द्वारा दिसंबर 2021 महीने का आकांक्षी जिलों का रैंकिंग जारी किया गया है, जिसमें बिहार का कौन सा जिला शिक्षा के क्षेत्र में क्या है, अव्वल है, शीर्ष स्थान पर है। तो कौन सा हो जाएगा? तो देखिए इसका स्थान आता है मुजफ्फरपुर का, ये आंसर हो जाएगा। मुजफ्फरपुर को इस रिपोर्ट में अव्वल स्थान दिया गया है, शीर्ष स्थान दिया गया, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, 12 नंबर कहता है यहाँ पे जितने भी सवाल है बहुत ही VVI है, ठीक है, ताकि आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद होगा 69 BPSC के लिए और बिहार में आयोजित होने वाले जितने भी एग्जाम हैं उसके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद पहुंचाएगा। तो देखिए, अब प्रधानमंत्री आवास योजना को पूरा करने में बिहार को देश में कौन सा स्थान मिला? तो देखिए तीसरा हो जाता है। कौन सा? तीसरा हो जाएगा। कहता है कि प्रधानमंत्री आवास योजना को पूरा करने में बिहार को देश में कौन सा स्थान मिला? तो तीसरा स्थान हो जाता है। अगला सवाल हम लोग देखते हैं, ठीक है, 13 नंबर सवाल देखिए, कह रहा है यहाँ पे कि भारत सरकार के द्वारा जारी आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट, कौन सा? तो जारी आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021-22 के अनुसार बिहार में सालाना प्रति व्यक्ति आय में कितने रुपए की बढ़ोतरी हुई है? कितने रुपए की बढ़ोतरी हुई है? तो कितना हो जाएगा? 1221 रुपए की बढ़ोतरी हो गई है। कितना? तो 1221 रुपए की बढ़ोतरी हुई है। अगला सवाल हम लोग देखते हैं यहाँ पे 14 नंबर सवाल देखिए, कहता है यहाँ पे कि बिहार में बाल तस्करी, क्या कहता है? बिहार में बाल तस्करी और बच्चों का पलायन रोकने के लिए राज्य में एक मानक संचालन प्रक्रिया तय किया जाएगा। यूनिसेफ की मदद से राज्य की कौन सी संस्थान इस पर रिसर्च कर रहा है? तो कौन सा संस्थान हो जाएगा? तो इसका आंसर सी हो जाता है। कौन सा? चाणक्य राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय। कौन सा? ये कौन सा रिसर्च कर रहा है? तो देखिए चाणक्य राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय है, यही आपको रिसर्च कर रहा है। किसके मदद से? तो यूनिसेफ की मदद से। ठीक है, चलिए अगला सवाल हम देखते हैं। अगला सवाल देखिएगा, 15 नंबर सवाल है, क्या कह रहा है यहाँ पे देखिए, कहता है कि बिहार में टीबी मरीजों के परिजनों को भी, यह बहुत VVI हो जाता है, यह VVI हो जाएगा। कहता है कि बिहार में टीबी मरीजों के परिजनों को भी टीबी रोधी दवा दी जाएगी। इस अभियान की शुरुआत कितने जिलों में किया गया? कितने जिलों में किया गया? तो देखिएगा 11 जिलों में इसका प्रारंभ किया गया, इसको शुरुआत किया गया है 11 जिलों में। ठीक है, चलिए अगला सवाल हम लोग देखते हैं। अगला सवाल देखिए 16 नंबर सवाल क्या कहता है यहाँ पे देखिए, कहता है यहाँ पे हाल ही में राज्य के सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में उन्नयन करने हेतु राज्य के श्रम संसाधन विभाग ने किस कंपनी के साथ समझौता किया? तो किसके साथ समझौता करता है? तो देखिए ये टाटा टेक्नोलॉजी हो जाता है। कौन सा? टाटा टेक्नोलॉजी। कहता है कि सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में उन्नयन करने हेतु राज्य के श्रम संसाधन विभाग ने किस कंपनी के साथ समझौता किया? तो टाटा टेक्नोलॉजी हो जाता है। ठीक है, चलिए अगला सवाल हम देखते हैं, 17 नंबर सवाल देखते हैं। 17 नंबर सवाल देखिए, कहता है कि centre of monitoring Indian economy के ताज़ा आंकड़ों के अनुसार ग्रेजुएट बेरोजगारी के मामले में बिहार का कौन सा स्थान प्राप्त है? तो बताइए तीसरा स्थान प्राप्त हो जाता है इसको। कौन सा? तीसरा स्थान। कहता है कि centre of monitoring Indian economy के ताज़ा आंकड़ों के अनुसार ग्रेजुएट जो बेरोजगारी है के मामले में बिहार का कौन सा स्थान है? तो ये तीसरा स्थान हो जाता है। इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला सवाल हम देखते हैं 18 नंबर देखिए, कह रहा है यहाँ पे, कहता है कि महिलाओं का सर्वाधिक टीकाकरण करने में बिहार का देश में कौन सा स्थान प्राप्त आया है? कहता है कि महिलाओं का सर्वाधिक टीकाकरण करने में बिहार का देश में कौन सा स्थान है? तो ये देखिए पांचवा स्थान प्राप्त होता है। कौन सा? बी आंसर हो जाता है, पांचवा स्थान प्राप्त होता है। अगला सवाल हम लोग देखते हैं 19 नंबर देखिए, कहता है यहाँ पे 19 नंबर सवाल कहता है कि राज्य के कितने थाने में महिला हेल्प डेस्क की शुरुआत की जाएगी? कहता है कि राज्य के कितने थाने में थाने में महिला हेल्प डेस्क की शुरुआत की जाएगी? तो ये थानों की संख्या होगी 500। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाता है, 500 थानों में इसकी शुरुआत किया जाएगा। अगला सवाल हम देखते हैं 20 नंबर सवाल देखिए कह रहे हैं यहाँ पे, और ये देखिए ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट आपके पास हो जाता है। कहता है कि हाल ही में मुख्यमंत्री समेकित चौर विकास योजना के तहत बिहार में किस चीज़ के उत्पादन को बढ़ाने के लिए योजना बनाई गई है? तो किसके लिए बढ़ाया गया है? तो ये देखिए मछली पालन के लिए, ऑप्शन सी हो जाता है इसका आंसर। ठीक है, मुख्यमंत्री समेकित चौर विकास योजना, इसको याद रखेंगे। मुख्यमंत्री समेकित विकास चौर विकास योजना है किसके लिए? तो मछली पालन के लिए। ठीक है, चलिए अगला सवाल हम देखते हैं। 21 नंबर सवाल देखिए, कहता है यहाँ पे कि किस बैंक के द्वारा मेरा गांव मेरा बैंक, कौन सा मेरा गांव मेरा बैंक पहल शुरू किया गया? कहता है कि किस बैंक के द्वारा मेरा गांव मेरा बैंक शुरुआत किया गया, कौन सा बैंक हो जाता है? तो भारतीय स्टेट बैंक हो जाता है। इसका आंसर डी हो जाएगा, भारतीय स्टेट बैंक हो जाता है। ठीक है, अगला सवाल देखिएगा। अगला सवाल यहाँ पे कह रहा है, ये बहुत VVI हो जाएगा आपके लिए, याद रखेंगे आप सभी लोग, ये VVI होता है। कहता है कि राज्य का पहला ऑक्सीजन पार्क किस जिले में स्थापित किया जाएगा? कहता है कि राज्य का पहला ऑक्सीजन पार्क किस जिले में स्थापित किया जाएगा, कौन सा हो जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा गोपालगंज। कौन सा? तो गोपालगंज में हो जाता है। ठीक है, अगला सवाल हम लोग देखते हैं। अगला सवाल देखिए 23 नंबर कहता है यहाँ पे, हाल ही में सिविल सेवा दिवस के अवसर पर, सिविल सेवा दिवस के अवसर पर बिहार के किस अधिकारी को प्रधानमंत्री सम्मान से सम्मानित किया गया? ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए भी। ठीक है, किसको सम्मानित किया गया? तो देखिए आनंद किशोर को सम्मानित किया गया है। ठीक है, कहता है कि सिविल सेवा दिवस के अवसर पर बिहार के किस अधिकारी को किसके द्वारा, तो देखिए प्रधानमंत्री सम्मान से सम्मानित किया गया, आनंद किशोर को सम्मानित किया गया। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं हम लोग, 24 नंबर सवाल देखिएगा। 24 नंबर सवाल देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। कहता है कि पावापुर में स्थित कौन सा वर्धमान आयुर्विज्ञान संस्थान का नाम बदलकर क्या रखा गया है? ना देखिए, कहता है कि पावापुर में स्थित वर्धमान आयुर्विज्ञान संस्थान का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो देखिएगा आंसर बी हो जाता है, भगवान महावीर आयुर्विज्ञान संस्थान। ठीक है, भगवान महावीर आयुर्विज्ञान संस्थान रखा गया। ठीक है, अगला सवाल हम लोग देखते हैं, 25 नंबर सवाल देखिए, इस सेशन का अंतिम सवाल है। कहता है यहाँ पे हाल ही में गुवाहाटी में आयोजित जूनियर नेशनल बालिका फुटबॉल चैंपियनशिप अंडर 17 में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? ठीक है, कहता है कि हाल ही में गुवाहाटी में आयोजित जूनियर नेशनल बालिका फुटबॉल चैंपियनशिप अंडर 17 में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो कौन सा स्थान प्राप्त होता है? ये दूसरा स्थान हो जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाता है। इसी के साथ हमारा सेशन समाप्त होता है। ठीक है, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही VVI है। अगर ये हमारा सेशन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर और बहुत ही ज़्यादा लाभदायक साबित होता है तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें, ताकि हमको और भी चीज़ें आपको लेकर के बनेगी कि हमें और क्या करना है। ठीक है, तो चलिए अगले वीडियो में हम मिलते हैं। Thank you, thank you very much.